हेलो फ्रेंड्स राधे राधे जैसरी कृष्णा फ्रेंड्स आज हम लेकर आये हैं ये टू कलर वाइट और ये ब्लू आज हम इनसे बनाएंगे अपने लड़ो गोपाल जी के लिए ड्रेस आज की ड्रेस हम बनाएंगे छे और साथ नंबर लड़ो गोपाल जी के लिए तो कि चलिए बनाना शुरू करता है आज हम इसकी यूणिक सी चली बनाएंगे और उसके साथ हम ड्रेस बनाएंगे collect a Dingen के तो विवन इस द्राइंगी हां यह पर पर हम बना ईक रहां की चोली इनल पर पहले भी अपलोद कर चुखे हैं तो यहाँं पर चौली बनाने की लिए द दाल लिया है 12 फंदे और 10 नंबर की सलाई यूज़की है देखिए 10 नंबर की सलाई पर 12 फंदे डाल कर अब इसको बनाना शुरू करते हैं बहुत जादा देखें टाइक यहां पर फंदे हमें नहीं डालने हैं सिंगल धागे से फंदे डालने हैं तो अब इसके फर्स्ट रो तो देखे इस तरह से फर्स्ट रो बनाएंगे और यहां पर यह दो फंदे हम बीना बुने छोड़ लेंगे दो फंदे हमें छोड़ लेने हैं इनको नहीं बुनना है पहली सलाई के साथ ही इस तरह से आप शुरू करें तो यह दस फंदे हमने बुन लिए तो फंदे छोड़ लिए धागा हम इस तरह से पीछे लेकर जाएंगे और यह पूरी सलाई बना लेंगे तो यह फर्स्ट रो यहाँ पर सेकंड रो यहाँ पर इस तरह से हम बनाएंगे धागा पीछे करके लास्ट वाला फंदा में सीधा बुनना है यह बिल्कुल हमें ध्यान रखना होगा लास्ट वाले फंदे को जैसा बुनेंगे हमारे प्रेस का लुक ऐसा ही आएगा अच्छा बूनेंगे तो अच्छा आएगा और अगर इस पर हम ध्यान नहीं देंगे तो यह लास्ट वाला फंदा में ध्यान से बुलना है अब इसके थर्ड रो बनाएंगे यह फंदा ऐसे उतार लेंगे दो फंदे हो गए तीन चार पांच छे साथ आठ फर्स्ट रो में दस फंदे बुने दो छोड़े अब हमने आठ फंदे बुने दो और छोड़ लिए अब हमारे पास यहां पर चार फंदे हो गए यहीं से हम वापिस हो जाएंगे इस तरह यह फंदा ऐसे उतारेंगे और फोर्ट रो बना लेंगे दोनों साइड से इसको में उल्टा-उल्टा ही बनाना है धागा पीछे लास्ट वाला फंदा सीधा यह दिखे इस तरह से यहां पर चेन बन जाएगी चार सलाईया कम्प्लीट हो चुक्या फिप्तरों बनाएंगे यह फंदा ऐसे उतार लेंगे अब हम यहां पर छे फंदे बुनेंगे एक तो उतार लिया एक बुन लिया दो हो गए तीन चार पांच छे पहले दो छोड़े फिर दो और छोड़े अब दो और छोड़ दिए तो यहां पर हमारे छे फंदे हो गए छे बुन लिया छे हमने छोड़ दिये अब यह इसे वापिस होंगे यह फंदा ऐसे उतार लेंगे और लास्ट वाला फंदा हम सीधा बुनेंगे धागा पीछे करके इसको हम सीधा बुन लेंगे देखिए इस तरह से बन जाएगे चार फंदे बुनेंगे दो फंदे और छोड़ दिये यही से वापिस हो जाएंगे यह फंदा ऐसे उतार लिया दो फंदे उल्टे बुनेंगे और लास्ट वाला फंदा हम सीधा बुन लेंगे तो एन त्रो इसके हमने कंप्लीट कर ली है अब देखें 9 तरो बनाएंगे एक फंदा ऐसे उतारेंगे एक फंदा बुन लिया यह देखिए आप दो दो करके यहां तक आगाए हमारे पास दो ही फंदे है एक उतारा एक बुन लिया और लास्ट में देखिए इस तरह से इसको तो हमें उतार लेना है नहीं बुनना है धागा पीछे करके लास्ट वाला फंदाम सीधा बुन लेंगे तो एक कली यहाँ पर कंप्लेट हो गई है अब इसका कलर चेज करेंगे अब देखिए यहाँ से हम वाइट धागा इसमें लगाएंगे देखिए वाइट धागा लेंगे और ये इसकी उल्टि साइड उगी देखिए यहाँ पर है जिस साइप-धाया गज़ इसकी उल्टि साइड होगे तो यहां से कलर चेंज करेंगे यह फंदा भी बुन लेंगे और पूरी सलाई हम उल्टी बुन लेंगे इस धागे को फिनिशिंग लेने के लिए दिखिए और यह धाग भी हम एक बार तो ऐसे दबा लेंगे यह थोड़ा अंदर की साइड आकर दब जाएगा एक बार ही हमें दबाना है ब्लू कलर वाले को तो और यह वाइट वाले को मिस तरह से दबाएंगे तो यह पूरी सलाई हमें बुन लेनी है वाइट कलर से दिखिए अब इसकी यहाँ पर हम दूसरी कली बनाएंगे तो इसके लिए हमने वाइट कलर लगा लिया यह फंदा ऐसे उतार लेंगे फिर धाग अपनी साइड लाएंगे और यह फंदा बुन लेंगे यहाँ पर यह फंदा भी हम बुन लेना है और पूरी सलाई उल्टी बुनेंगे, लास्ट वाला फंदा हमें सीधा ही बुनना है, धागा पीछे करके ये फंदा सीधा, देखे, इसको हम थोड़ा सा टाइट कर देंगे, देखे हमने थोड़ा सा इसको अंदर की साइड करके दबा लिया, तो ये बाहर किनारी पर दिखाई नहीं देगा, ब्लू वाला धागा, अब देखे ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, अब फिर से हमें वही रिपीट करना है, दो-दो फंदे छोड़ने हैं, और इसकी वाइट जो कली है, वो भी बना लेंगे, धागा पीछे करके ये फंदा, देखे, दो फंदे छोड़ दिए, ये फंदा ऐ बना लेंगे, और पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे, तो इस तरह से बनाते वे हम ये पूरा जो इसका घिरा है, इसको बना लेते हैं, चोली बनेगी, धागा पीछे करेंगे, लास्ट वाला फंदा हम सीधा बनाएंगे, अब इसी तरह से हमें दो-दो फंदे छोड़ने ह हैं, और जब हमारे फंदे दो-दो करके सारे छूट जाएं, तो फिर हम कलर चेंज कर लेंगे, इस दागे को हम ये फंदा उतारने के बाद इस तरह से उपर ले जाकर ऐसे दबा लेंगे, क्योंकि इस दागे की हमें आके जरुरत पड़ेगी, इसे हम कट नहीं करेंगे, थ दो पहले छोड़े, दो अब छोड़ देंगे, और दिखिए, कली हमने आपको बता ही दी है, लास्ट वाला फंदा सीधा, तो इस तरह से इसको बना लेते हैं, और ये धागा हम एक फंदा उतारने के बाद यहां पर दबा लेंगे, तो ये कली बनाने के बाद आपको दिख देखाते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, दो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे कली हमने बनाई है, और ये देखिए, इसका लुक इस तरह से कुछ आएगा, तो यहां तक ये कली भी हमने इसकी बना ली है, अब एक सलाई उल्टी साइड से पूरी बुन ले लेते हैं, ये फंदा ऐसे उतारेंगे, यहां तक दो-दो फंदे करके हमने छोड़ लिये थे, अब ये पूरी सलाई हम ब्लू कलर से ही बुनेंगे, इस तरह से धागा पीछे करके लास्ट वाला फंदा सीधा, अब सीधी साइड से सारे फंदे इसके हम बंद कर देते हैं, दो फंदो का एक फंदा बनाएंगे, फिर ये फंदा वापिस लेंगे, फिर दो का एक, बहुत ज़्यादा लूज भी नहीं घटाना, और बहुत ज़्यादा हमें टाइट भी नहीं घटाना, इस तरह से घटाते हुए सारे फंदे बंद कर देते हैं, फंदे हमने बंद कर हैं फंदे इस हिसाब से बंद करें देखें जो दोनों इकवल हो जाएं ना टाइट ना ज्यादा लूज तो यहां से यह धागा इसका हमने कट कर दिया है और इस धागे को देखिए इस फंदे के अंदर से निकाल कर लोक कर देंगे ताकि यह खुले नहीं कि दोनों इकवल है और इस तरह से यह आएगा इसका लूज यहां पर इसका देखिए क्या फायदा होता है इसी चोली का ना हम एक फंदे बार-बार काउंट करने पड़ते ना इसको हमें देखिए नाप कर देखना पड़ता पूरी लैंद इसकी दो इंच है यह देखिए और यह बिल्कुल सही है अब इसके हम देखिए घेरे के लिए फंदे उठाएंगे सबसे पहले इसमें हम धागा लगाएंगे वाइट कलर का यह देखिए अब यहां से हम घेरे के फंदेस के उठा लेते हैं यह धागा कट कर लिया है पहला फंदा हमें बिल्कुल किनारी व तोड़ा सा इसके साथ हम दबा लेंगे अच्छी फिनिशिंग आती है और किनारी से दिखाई भी नहीं देता देखे एक फंदा हमने उठा लिया एक फंदा हो गया दूसरा धागा सुरी दूसरा फंदा हम इसतरा डबल दागे के साथ उठाएंगे तो यह सेंट हो जाए दागा देखे दो फंदे हो गए देखे रहे हम इस तरह से डागे को बचा ए इस तरह से लेंगे हम तीन पंदे हो गए चार पांच छे साथ साथ फंदे हो गए दिखिए आठ एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, नो, दस, और ये ग्यारे ये देखिए ग्यारे फंदे हमने फ्रेंट साइड के उठा लिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे अब हम यहाँ पर बाजू के फंदे छोड़ देंगे देखिए यहाँ पर यह जो चेन दिखारी दे रही है अगर हम थोड़ा सा ध्यान रखते हुए, लाष्ट वाले फंदे को बुनते हैं तो यहाँ पर युचेन बन जाती है इस तरह तो देखे अब बाजू के फंदे हम यहां पर छोड़ देंगे यह देखे इसमें ब्लू कलर में थोड़ा सा देखने में प्रोब्लम होगी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले सोले फंदे हम यहां पर बाजू के लिए इसके छोड़ देंगे और देखें यहां से बैक साइड के फंदे हम उठा लेंगे सोले चेन हमने छोड़ दी है बाजू के लिए इस तरह से बाजू बन जाएगी अब बैक साइड के फंदे उठाएंगे एक फंदा हो गया दो, तीन, चार, इस तरह से हम अठारा फंदे इसके बैक साइड के उठा लेते हैं अठारा फंदे हमने बैक साइड के उठा लिए हैं एक दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदे, सोले, सत्रे, अठारे अब यहाँ पर हम बाजू के फंदे छोड़ देंगे तो देखिए यह चेन यहां से फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदे, सोले, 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 चेन हम यहां से छोड़ देंगे बाजू के फंदो की, देखिए जैसे हमने यहां पर छोड़ी है, और दो जो कली है, दो कली में हमारे फ्रेंट साइड के फंदे उठ गए यहां से यहां तक दो कली में तो यहां भी हमारे पास यह देखिए इसको हम छोड़ देंगे और यहां से फंदे उठाएंगे इस तरह से एक दो तीन चार इस तरह से हम यहां पर ग्यारा फंदे उठा लेते हैं देखे ग्यारा फंदे हमने यहां पर उठा लिए लास्ट वाला फंदा में बिल्कुल किनारी से उठाना है अब इसकी उल्टी साइड से उल्टी सलाई बना लेते हैं यह जो धागा हमने कट किया इसको भी दबा लेंगे इसके साथ और इस सलाई में हम देखिए दो फंदे इ कि देखिए यह धागा में ध्यान से देखना है इसको दपा लेना है और जो एक्स्ट्रा बचेगा उसको हम कट कर लेंगे यह तो एक किनारी से हमें फिर नोट लगानी पड़ती है इसकी तो इस तरह से दबा लेंगे यहाँ पर और दो फंदे देखिए एक साथ मुनेंगे यहाँ पर दो फंदो का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा बैक साइड से लेंगे और एक फ्रंट साइड से और दोनों को हम एक बना लेंगे एक फंदा यहाँ पर कम कर लेंगे एक फंदा हमें दूसरी साइड कम करना है यहां पर हमें दो फंदेश के कम करने है उल्टी साइड से कि दिखे यहां पर आ गए अब यहां भी हम दो फंदों का एक करेंगे एक इस साइड से और एक इस साइड से इन दो को एक बना देंगे दो का एक कर दिया और पूरी सलाई हम उल्टी बना कर कम्प्लीट कर लेंगे अब इसके चार सलाईयां बना लेते हैं दोनों साइड से उल्टी उल्टी जो सीरी साइड से उल्टी होगी और उल्टी साइड से उल्टी ही होगी इस तरह हम बनाएंगे इसके चार सलाईयां वाइट कलर से इन 4 सलाईया बनाने के बाद फिर आपको दिखाेंगे और इसकी हम Length चेक करेंगे यहूँ देखे चोली हमने इतनी बना ली है 4 सलाईया भी इसकी कंपलीट कर ली है अब इसकी Total Length आपको दिखाते ने देखे पूरे पॉने wrapping it कि इतनी ही चोली हुम अगर सिंपल बनाते हैं तो इतनी ही लेंद्स चोली जब बनाते हैं अगर आखको तीन इंच की प्रोपर चाहिए तो आप इसमें दो सल्लाइभ और बना ले तो और तीम्न बन जाए गी हमने याप पर चार श्लाइभी बनाई पूने तीन इंच की ये चोली कम्प्लीट हो गई है अब घेरे के लिए फंदे बढ़ाएंगे एक फंदा ऐसे उतारेंगे एक फंदा उल्टा यहाँ पर दो ही फंदे हम इस तरह से बनाएंगे और इसके बाद धाग अपनी साइड करके फंदा सीधा फिर धाग अपनी साइड फंदा सीधा हर फंदे पर जाली हमें डाल लेनी है इस तरह से और दो फंदों पर फंदा नहीं बढ़ाएंगे लास्ट में यह देखे यह जो दो फंदे हैं पहला फंदा उल्टा बुनेंगे लास्ट वाला हम सीधा बुनेंगे और इसके बाद उल्टी साइड से उ उल्टी उल्टी यह फंदाय से उतारेंगे और सीधी साइड से भी उल्टा और उल्टी साइड से भी उल्टा इस तरह से इसको हम बुनेंगे और यहां पर चार सलाईयां इसकी बना लेंगे ये 4 सलाइयां बनाने के बाद फिर आपको हम दिखाते हैं कि आगे में इसमें क्या करना है इस तरह इस ये देखिये, 4 सलाइयां हमने बना लिए हैं, दोनुसाइड से उल्टी उल्टी अब सीधी साइड पर आ गए हैं एक फंदा ऐसे उतार लेंगे एक फंदा ये उल्टा इसके बाद फिर हर फंदे पर हमें जाली डालनी है धागा अपनी साइड फंदा सीधा फिर धागा अपनी साइड फंदा सीधा इस तरह से हर फंदे पर जाली डालेंगे फंदे यहाँ पर हम दूसरी बार इसमें बढ़ा लेंगे तो यह फंदे बढ़ा लेते हैं उल्टी साइट से इसकी उल्टी सलाई बनाएंगे यह दो सलाईयां बना लेते हैं फिर इसमें हम डालेंगे डिजाइन तो इनको बनाने के बाद फिर आपको दिखाएंगे इसमें कैसे डालना है यह देखिए दूसरी बार इसमें फंदे बढ़ा लिये हैं हमने इसके बाद उल्टी सलाई बनाकर कंप्लेट कर ली है अब यहां से इसमें यह ब्लू कलर लगाएंगे इसके हम नोट लगा लेते हैं देखिए यहां से हम इसको शुरू करेंगे एक, दो, तीन, चार चार फंदे हमने बुन लिये ब्लू कलर से दो फंदे हम वाइट के इस तरह से उतार लेंगे फिर चार फंदे बुन लेंगे धागा हम आगे टाइट बिल्कुल नहीं ले कर जाएंगे इसको थोड़ा सा लूजी रखे जैसे कि यहां पर दो फंदो का गैप है उस हिसाब से धागा यहां पर थोड़ा सा लूज रखे चार फंदे ब्लू कलर से हो गए दो फंदे हमने उतार लिये फिर चार फंदे ब्लू कलर से एक, दो, तीन, चार, दो फंदे उतार लिये चार फंदे ब्लू से और दो फंदे हम उतार लेंगे इस तरह से हम पूरी सलाई बना लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं यह देखें, डिजैन की हमने first row कंप्लीट कर ली है, इस सब्सक्राइब, लास्ट में हमारे पास 4 फंदे बचे हैं, लास्ट में भी 4 फंदे बचे हैं, सेकंड रो है डिजाइन की इस फंदा ते यह उतार ही लेंगे इस तरह से यह फर्स्ट फंदा इसको हमें उतार लेना है और जो फंदे ब्लू कलर से हैं उनको तो हम बून लेंगे और जो फंदे वाइट हुए उनको देखे इसी तरह से उतार लेंगे जो उतारे हुए थे उन्हें उतार लेना है और जो बुने हुए थे उनको बुन लेना है उल्टा उल्टी साइड से ये डिजाइन की सेकेंड रो है उल्टी साइड से तो इसको हम बना लेते हैं सी तरह, बनाने के बाद फिर आपको हम दिखाएंगे, अब यह देखें, डिजाइन की हम थर्ड रो बनाएंगे सीधी साइट से, और यहाँ पर हम यह वाइट धागा लेंगे, चार फंदे हैं ब्लू कलर से, तीन को हम बुन लेंगे, एक, दो, ती तीन फंदे हम ब्लू कलर से बुन लिए, अब देखें, दो फंदे हमारे पास यह वाइट, एक फंदे को हम इस फंदे के उपर से पलटेंगे, एक को इसके उपर से, तो देखें, यह फंदा हम इसके उपर से गिरा देंगे, ब्लू कलर वाले फंदे के उपर से, और इस फं देंगे और इस फंदे को वापस सलाई में यहां पर इस तरह से लेंगे अब इस वाइट वाले फंदे को हम फिर से उठाएंगे पीछे की साइड से देखें यहां से उठाएंगे यह वाला फंदा इस तरह और इसको हम बुल लेंगे ब्लू कलर वाला हमें नहीं बुलना है, इसको हमें ऐसे ही उतार लेना है, अब ये फंदा इसके उपर से पलटेंगे, तो सबसे पहले इन दोनों फंदों को इस सलाई में लेंगे, और ये फंदा इसके उपर से गिरा देंगे, इस फंदा हमने इसके उपर से गिरा दिया, इस रआपर पिल्च को पहल दोनों फंद हम नए फंद यहां से बनाएंगे तो यह 2 संद फंद हमने पलट ले और इनको बन लिया यह प्रओं या फंद हाद है फंद पिलट लिए ने प्लट बने पपन। वाला फंद हम यहां पर भणया एकम मसमिने desam ऊतार लेंगे अब इसी फंदे को दीकुशे के इचना दिखिए दक कर चाए लेंगे इस तरह से उठाएंगे और आट बूने लेंगे अब यह इस के ऊपर से गशे गिनाएं इसके लिए वाले को और देखे जो वाइट फंदा है इसको पीछे की साइड से उठाएंगे पीछे वाला इसका में उठा लेना है इसको सीधा बुन लेना है फिर ये फंदा ऐसे ही उतार लेंगे फिर दो फंदे वाइट से बनाएंगे एक तो देखे ये दो फंदे हमने बुन लिए ामें नहीं बुनना है और ला वाइट वाला इसको उठाना है दुबारा से पीछे वाले साइड से उठाएंगे सिद्धा बुन लें अब यह फंदा इसके उबर से गिराएंगे पहले हम इन दोनों से उठाएंगे पीछे की साइड से और इसको सीधा बुन लेंगे फिर यह फंदा इसलाई में उतार लेंगे तो इसी तरह से हैं देखें हमें यह पूरी सलाई बनाकर कम्प्लीट कर लेनी एक बार ध्यान से देख लें तो फिर कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी बहुत यह फंदा गिरा देना है इसको इस तरह वापिस लेंगे पीछे की साइड से हम यह वाइट वाला फंदा उठा लेंगे और यह फंदा वापिस उतार लेंगे इस तरह तो यह पूरी सलाई हम बना लेने हैं सीधी साइड से इसको हमने बनाकर कम्प्लीट कर लिया है कि यहां पर भी चार फंदे पल्टे हैँ अब देखेया दो फंदे यह, इन को wysna sila बुना था सीधिस सीधा बुनना होगा है यह पर दो फंदे फंदे होंगे यह तो इन को मम अल्टी साइड से सीधा बुनेंगे इन दो पारे फबेist को है कि अनुत पवाइशें को देखिए। और इन दो फंड दो को देखे दो फंड़े 저 उनको तो सबस्क와 अलोरगे साइड निधे को कैसे बनाते हैं। ब्लू वाले फंड़े हैं और असको कैसे बनाते हैं इसे सफरें अब देखिए यहां पर आप इनको हम ने सिम्पल बुना था तो धागा पीछे करेंगे और यह दो फंदे सीधे बना लेंगे फिर धाग अपनी साइड लेकर आएंगे ये फंदा ऐसे ही उतार लेना है दिखिए ये फंदा हमने ऐसे उतार लिया ये हमने पलटा था और इसके बीच पे जो दो वाइट हैं इनको हम उल्टा बुन लेंगे इनको हमें उल्टी साइड से उल्टा बुनना है जो फंदे पल्टे हुए थे दोनों फंदे बीच में है जो इनको हमने इस तरह से पलट लिया उल्टा बना लिया ये फंदा ऐसे उतार लेंगे धागा पीछे करेंगे अब ये दो फंदे हैं जो हम सिंपल बना चुके है पहल यह फंदा श्यासए को खिरो कलेंगे फ्ंद हलंदा सता में ऐसे हीँतार लेंगे में अब इन फंदह को ऊल्टा ही भूनना पल्टेंगे में अब श्यासाइश मजफिविप श्याजर्थों से फंद्लाओ को ऊल्टा श्यासवलन एक फंदा ऐसे उतार लेंगे देखे इस उतार लिया धागा पीछे करेंगे सोरी धाग अपनी साइड है दो फंदे उल्टे इस तरह से पूरी सलाई बना लेते हैं यह फंदे देखे ऐसे उतार लेंगे इसको हम उल्टा बनाएंगे धागा पीछे दो फंदे सीधे फिर धाग अपनी साइड एक फंदा ऐसे उतारेंगे दो फंदे उल्टे बून लेंगे यह फंदा ऐसे उतारना है इस तरह से यह पूरी सलाई बना कर हम कॉप्लीट कर लेते हैं अब देखिए सीधी साइड पर आ गए हैं सीधी साइड से हम यह ब्लू धागा लेंगे और देखिए सीधी साइड से दो फंदे जो उल्टे दिख रहे हैं यह देखिए दो फंदे उल्टे हैं यहां भी है और यह यहां भी है इनको हमें बिना बुने उतार लेना है तो देखिए एक फंदा तो हम यहां पर ब्लू कलर से बुन लेंगे और ये दो फंदे हैं उल्टे, सीधी साइड से उनको हमें ऐसे उतार लेना है जो उल्टे फंदे हैं उनको ऐसे उतार लेना है, अब ये चार फंदे ब्लू से बनाएंगे ये ये और दो बीच वाले, तो देखें यहाँ पर चार फंदे ब्लू कलर से बना लेंगे दो तीन चार अब देखिए दो फंदे ये उल्टे हैं सीधी साइड से इनको हमें ऐसे उतार लेना है फिर ये चार फंदे ये देखिए इनको हमें सीधा बना लेना है ब्लू कलर से एक दो तीन चार दो फंदे ऐसे उतारने है फिर चार फंदे ब्लू से बनाने है एक दो तीन चार दो फंदे उतारने है ये उल्टे तो ये सीधी साइड से इसको हम इसी तरह से बना कर कम्प्लीट कर लेते हैं ये देख सकते हैं सुसक्षazy उल्टी साइड से आप जैसे हमने पिछले सलाई में बताया था। जो फंदे ब्लू से उनको भुन लेंगे ब्लू से और जो पंदे उतार लेंगे . इसमसरे से पूर। आपको आपको स्वेंते पेटेंचे सबस्यारिके बनाना है मुझत- जो फंदे बूने थे उनको बूना जो उतारे थे उनको उतारा अब देखी यहां से हम वाइट धागा लेंगे और जैसे पहली सलाई में हमने यहां पर फंदे पलटे थे डिजाइन में पहले उसी तरह से फंदे पलटने हैं ये देखिए ये वाइट फंदा इस तरह से इसके उपर से गिरा देंगे और इस फंदे को हम ऐसे उतार लेंगे ये फंदा उठाएंगे इसको हम बून लेंगे अब ये दो फंदे हैं ये वाइट वाला फंदा हम इसके उपर से गिराएंगे दिखिए थोड़ा सा टाइट है ये इसके उपर से गिरा दिया इसको हम वापिस लेंगे और ये फंदा उठाएंगे इसको हम बून लेंगे यह फंदा ऐसे उतार लेंगे अब यह दो फंदे बना लेंगे वाइट से यह हमने आपको पहले दिखाई दिया था सेम तरीका है वही बनाना है देखें इसके उपर से गिरा देंगे इसको इस सलाई में लेंगे वापिस इस फंदे को पीछे की साइड से उठाएंगे और इसको बून लेंगे, अब ये दो फंदे हैं, ये फंदा हम इसके उपर से गिरा देंगे, इस फंदे को वापस इस सलाई में लेंगे, और ये वाइट वाला फंदा हम इस तरह से उठा लेंगे, और इसको बून लें यह फंदा ऐसे उतारना है अब दो फंदे इनको हम वाइट से बनाएंगे बस आगे हमें इसको इसी तरह से कंटिन्यू करना है स्टीजाइन को बनाते जाना है थोड़ा सा बनाने के बाद पिर आपको हम दिखाएंगे कि डिजाइन दिखता कैसे Health इस डिजाइन को आप किसी स्वेटर, टो कलर के स्वेटर, जर्सी वगर में डाल सकते हो, यह देखे, इस तरह से दिखाई देगा, कुछ-कुछ है मोरफंक जैसा डिजाइन दिखाई देगा आपको, तो यह डिजाइन हम थोड़ा सा बना लेते हैं, फिर आपको दिखाएंग उल्टी साइड से आपको पता ही है, देखे, उल्टी साइड से यह फंदे सीधे बुने जाएंगे, जो दो फंदे हम सीधे बुनेंगे, सीधी साइड से इनको सिंपल बुनेंगे, उल्टी साइड से इनको हमें सीधा बुनना है, तो उल्टा आएगा है सीधी साइड से, ज अर्थ बलू वाले साहे इसे उतार लेनी है हुश सियें तो इसको थोड़ा सा बनाने के बाद Community कर लिया है और वर बलू । kaloम झाल शाहरा देखें देल देजह इने यहानớ तूम आपको दिखाते हैं यहांसा हमने शिरू किया था एक इंज है और एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, और यहाँ पर सातवा, तो हमने इसमें सात डिजाइन कम्प्लीट किये हैं, अब देखिए इसमें कैसे बनाएंगे, यह धागा हमने कट कर दिया, दो, एक फंदा हमने वाइट का बनाया, दो फंदे यह ब्लू के इस तरह से उतार लेंगे, यहां से हमें इसको बंद करना है, ब्लू कुलर को, और यह धागा इसके साथ इस तरह से दबा लेंगे, फिर यह एक फंदा वाइट, यह दो वाइट के हैं, इनको भी वाइट, और तो इसलिए हम इसको एसे बनाएंगे यहां पर दो फंदे बीच वाले जो हैं प्लू इनकोम ऐसे उतार लेंगे और चार फंदे आपर वाइट के बनाएंगे एक दो तीन चार ये दो फंदे ऐसे उतार लेंगे फिर चार फंदे वाइट के एक दो तीन चार दो फंदे ये उतार लेंगे एक दो तीन चार इस तरह से पूरी सलाई हम बना लेते हैं फिर आपको दिखाएंगे यह देखे हमने पूरी सलाई बनाकर कम्प्लीट कर ली है अब उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई बनाएंगे और पूरी सलाई हम वाइट कलर से बना लेंगे दो फंदे जो ब्लू है इनको भी हम वाइट से बना लेंगे यह देखिए फंदे भी बना लेते हैं फिर सीधी साइड पर आकर हम आपको दिखाते हैं यह देखे अब सीधी साइड पर आ गये हैं और यहां से हम इसकी फ्रिल मनाएंगे यह फंदा हम एक बार बुनेंगे और इसी फंदे को देखे, दूसरी बार बुन लेंगे अब धाग अपनी साइड लेकर आएंगे ये फंदा बुन लेंगे यहीं से वापिस हो जाएंगे इस फंदे को हम ऐसे उतारेंगे और ये लास्ट वाला फंदा, हम सीधा बुन लेंगे हर बार हमें एक एक फंदसमें बढ़ाना है जैसे हम पहले अपनी ड्रैस में बना चुके हैं सेम तरीके से हमें आपर फियल बनानी है एक फंद Dame उतार लिया के एक फंदा यह हो गया उल्टा और एक यह हो गया अब हमारे पास तीन फंदे हो गई, उल्टे, ये फंदा ऐसे उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, धाह पीछे, लास्ट वाला फंदा सीधा, अब देखिए। फिर से सीधी साइड पर है, ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, एक दो और एक फंदा हम यहाँ पर और बढ़ा लेंगे फंदा हो देखिया हमारा खुल गया इसको हम बना लेते हैं तो यहाँ पर एक फंदा हम और बढ़ा लेंगे फिर यहाँ से वापिस हो जाएंगे यह फंदा ऐसे उतार लिया दो फंदे उल्टे लास्ट वाला फंदा सीधा टोटल फंदे हमारे पास इसमें 144 फंदे हैं इन पर हम फ्रिल बनाएंगे एक फंदा ऐसे उतार लिया एक फंदा बुन लिया एक हो गया दो, तीन और ये चार चार फंदे बुन लिये यही से वापिस हो जाएंगे 144 फंदों के फ्रिल यहां पर हम बनाएंगे एक फंदा ऐसे उतार लिया ये फंदे उल्टे बनाएं लास्ट वाला फंदा सीधा अब सीधी साइड़ पर आगए एक फंदा ऐसे उतारेंगे एक फंदा बुना दो तीन चार पैंच पैंच फंदे बुन लिए एक उतारा था यही से बापिस हो जाएंगे यह फंदा ऐसे उतार लेंगे बीच वाले सारे फंदे हम बुन लेंगे और लास्ट वाला फंदा हम बनाएंगे सीधा इस तरह से फिर से इसकी सीधी साइड पर आ गय इसे एक दो कि टी चार पांच छे एक फंदा उतारा था छे फंदे बूल लेगे टोटल सात फंदे आज इसे मापी यह वापीछ हो जाएंगे यह फंदा ऐसे उतार लेंगे, बीच के सारे फंदे हम उल्टे बुन लेंगे और लास्ट वाला फंदा बुनेंगे सीधा साथ फंदे होगे, अब एक फंदा हम और बढ़ाएंगे, यह फंदा तो ऐसे उतार लिया एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ यही से वापिस होंगे यह फंदा ऐसे उतार लिया बीच के सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे और लास्ट वाला फंदा सीधा बुनेंगे अब देखें हमारे पास इसमें आठ फंदे होगे हैं हम आठ फंदे घटा देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ताट अब इनको हम यही पर फंदों को बंद कर देते हैं दो फंदों का एक किया फिर यह फंदा वापिस लेंगे एक फंदा कम हो गया दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ और एक फंदाई हम इसके साथ घटाएंगे आठ तो यहाँ पर हमने आठ फंदों की फ्रिल बनाई है अब इसी तरह से हम सारे फ्रिल बनाकर तयार कर लेते हैं जैसे हमने फ्रिल बनाई बाकी भी बना लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं देखें , हमने कंप्लीट कर लिया है , अब होती ज़्यादा यह सुंधा ड्रेस थे देखें बिलकुल मोर्पंक जैसे छोटे छोटे चोटे मोर्पंक होते हैं उस तरह का इंडिजाइन हमने इसमें बना कर कंप्लीट कर लिया है अब इसकी हम cap बनाएंगे लेंगे यहां पर neck इस तरह से फंदे उठाएंगे एक दो यह डबल धागा हमने इस तरह से लिया है अब इस धागे को यहां पर set कर लेंगे तीन चार और देखिए इसे हम इस तरह से दबा लिए पांच छे इस तरह से हम फंदे उठा लेते हैं यह देखिए हमने सीधी साइड से इसमें फंदे उठा लिए हैं 19 फंदे उठाए हैं 19 फंदे अब देखिए हमें इसको कैसे बनाना है फंदे हम काउंट करेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो नो फंदे हो गए यहाँ पर अब देखे एक, दो, तीन चार, पांच, छे, साथ, आठ नो फंदे ही साइड हो गए अब जो इस एंटर वाला फंदा है दीखे इस पर हमें जाली डालनी है तो इस तरह से दागा घुमाएंगे अपनी साइड देखे इस तरह से और यहाँ पर इस फंदे को उल्टा बूल लेंगे तो एक जाली हो गई एक जाली हमें इस साइड डालनी है तो फिर से दागा घुमाएंगे और एक जाली और डाल लेंगे तो यहाँ पर हमारे दो फंदे बढ़ गए यह देखिए इस तरह से पूरी सलाई उल्टी बना कर कम्प्लीट कर लेंगे लास्ट वाला फंदाय से ही उतार लेंगे अब देखे सीधी साइड पर आ गए हैं यह दाग हम अपनी साइड लेकर आएंगे पहले फंदा उतार लेंगे दाग अपनी साइड लेकर आएंगे और पूरी सलाई हम उल्टी बना लेंगे इसमें हमें कुछ चेंज नहीं करना सीधी साइड से पूरी सलाई उल्टी बनाएंगे दोनों साइड से उल्टा उल्टा ही बनाना है यह फंदा जाली वाला जिसके हमने जाली ढाली ती उसको भी उल्टा ही बुन लेंगे लास्ट वाला फंदा देखिए हमें थोड़ा सा ध्यान से बुनना होगा दोनों साइड से धागा पीछे करेंगे यह फंदा हम सीधा बुन लेंगे अब फिर से इसकी उल्टी साइड पर आ गए और यहां भी हमें दो जाली ओर डालनी होगी टोटल हमें इसमें चार फंदे बढ़ाने हैं दो बार हमें इसमें जाली डालनी है पहले हमने नो फंदों के बाद जाली डाली ते अब देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो और एक फंदा यह जाली वाला इसको भी बुन लेंगे दस दस फंदे हो गए धागा इस तरह से घुमाएंगे यह फंदा बुन लेंगे फिर धागा घुमाएंगे फिर पूरी सलाई उल्टी बुन लेंगे यह देखे पूरी सलाई उल्टी बना लेते हैं अब दोनों सैडशेश में उल्टी हुल्टी सलाई ही हमें बनानी हैं 23 फंदे हो गए हैं काफी है और फंदे हम नहीं बढ़ाएंगे इस तरह से इसको हम थोड़ा सा बना लेते हैं बनाने के बाद आपको दिखाएंगे इसको इतना हमने बना लिया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस टोटल हमने इसमें 20 सलाईया बनाई हैं दस लाईने एक साइड आ गई है और अगर इसको हम नाप कर बताएं तो देखिए इस तरह से धाइंज ये कम्प्लीट है तो अब यहाँ पर इसके फंदे हम बंद कर देते हैं देखिए कैसे सबसे पहले हम इस सलाईय में फंदे उतारेंगे 11 फंदे उतार लिये 12 तीन 4 पंच 6 साथ आट नो 10 11 अब यहाँ पर देखिए 12 तीन 4 पंच 6 साथ आट नो 10 11 तो एक फंदा हमारे पास एक्स्ट्रा है यहाँ पर इसको हम इसके उपर से गिरा देंगे तो हमारे पास अब दोनों सलाई में बरावर फंदे हो गए, इस तरह से इनको हम फोल्ड कर लेंगे, अब इन फंदों को हम एक सलाई में उतार लेंगे, दोनों सलाई से हमें एक एक फंदा उतारना है, इस सलाई में, तीसरी सलाई लेंगे हम, एक फंदा यहां से, एक यहां स याह से इस तरह से हम या शॉर इस सारी पंद मेगा इस सलाई में उतार लिए या देखें सारे फंद करेंगे हम इनला को बंद करेंगे सब से पहले हम दो पंदों का एक पंदा बनाईएंगे फिर फंदा बनाईएंगे अब फिर फंदा वापिस फिर तीन का एक इसको बंद करके फिर आपको हम दिखाते हैं यह देखिए कैप यहाँ पर कंप्लीट हो गई है अब ड्रेस हम अपने गोपाल जी को पहना कर दिखाते हैं यह देखिए इस तरह से बहुत ही आसानी से पहना ही जाती है यह देखिए इस तरह से सेट कर देते हैं यह देखिए पहनने के बाद इसका लुक कितना सुन्दर आया है देख सकते हैं बिल्कुल मोरपंक जैसा यहाँ पर यह डिजाइन बना है और यह देखिए यह इनकी हुड़ी है और पहनने के बाद आप देख सकते हैं बहुत ही प्य बाजू की इसकी लेंद देखिए यहां तक यह आप देख सकते हैं अलग से बाजू बनाने की भी जवरत इसमें नहीं है नीचे तक यह बाजू आई है और यह हुट्टी भी बिल्कुल परफेक्ट आई है यह देखिए तो फ्रेंड्स आप लोग भी बनाएं और अपने लड पंखी वाली ड्रेस जरूर पहनाएं कमेंट करके बताएं कि हमारी बनाई ड्रेस आपको कैसी लगी और यह चोली की फिटिंग भी आप देखिए पहुती जबरदस्त फिटिंग आती है इस तरह की चोली की यह देखिए बैक साइड यह फ्रेंट है तो कमेंट में जरूर ब प्रेस करना ना भूले फ्रेट्स मिलते अपनी नकली नहीं वीडियो में राधे राधे